मुझाज़ दिवस के मौकी पर समाज़ वादे है अधियक्ष अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश के एटावा में 158 फीट उचा जंडा फेराया इस दोरान उनके साथ कई सपा के नेता भी मौजूद थे आज 15 अगस्त है मैं सुतंदा दिवस की पूरे देश वासियों को बहुत बहुत बधाई और शुपकामनाई देना चाहता हूँ साथी साथ हम उन तमाम महापुर्सों को सबसे पहले राश्पिता महाद्मा गांदी जिन्होंने लगातार और उनका साथ देने के लिए तमाम भारत के हर कोने से लोगों ने साथ दिया राश्पिता महाद्मा गांदी के आभांग और लगातार करांतिकारियों के संगर्स और अनकिनित लोगों की कुरुवानी के बाद हमें भारत देश आजादी और भारत देश को आजादी दिलाने में हम सब उन लोगों को याद भी करते हैं और आज के दिन ये संकल्ब लेते हैं कि जो सपने सुन्दा सेनानियों ने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए लगातार हम लोग काम करते रहेंगे इस दोरान उनके आज पास इकठे हुए लोगों ने वंदे मात्रम और अखिली श्यादव जिन्दाबाद के नारे लगाए अखिली श्यादव ने यहां मनिपूर पर भी बात की जहां एक तरफ मनिपूर जैसी प्रदेश में जो घटना हुई वो दुनिया में कहीं भी किसी देश में ऐसा नहीं हुआ होगा वहीं आज के दिन हम लोगों को ये भी अपील करने चीए कि मनिपूर के लोग जिस सद्वावना के साथ जिस प्रेम के साथ जिस तरीके से मिल जुल करके रह रहे थे वैसे ही रहे और इस तरह की घटना दुबारा नहों जहां हमारी बेटियां हमारी बेहनों के साथ ऐसी घटना घटी हो न केवल मनीपूर बल्कि देश के किसी कौने में इस तरह का विवार किसी महिलाया बेटी के साथ न हो दुनिया बहुत आगे बढ़ी है जिस रूप में हमारा देश आजाद हुआ था जो हमारी सीमाए थी जब आजादी हमें मिली थी वो हमारी सीमाए सुकड़ी है सरकारे जो भी रही हो लेकिन कहीं न कहीं हमारे भारत जो आजाद हुआ था उस समय जो हमारी सीमाए थी उन सीमाओं को सिकोड़ने का काम पड़ोसी देशों ने किया है आज के दिन 15 अगस्त जब पूरा देश सुतंता दिवस मना रहा है तो हमें भी ये संकर्व लेना चाहिए कि जिस कुर्वानी और जिस संघर्द के बाद आजादी मिली हमारे देश को हमारे देश जहां मजबूत हो वही सीमाओं भी हमारी बहुत सुरच्चित रहे हैं साथी पीम मोधी पर भी अखिलेश यादव ने यहां नीशान असाधा जो हमारी समस्या हैं उनका हमा आकलन करें अगर तो लोग तंत्र में जो सुत्तता होती है उसमें हम कहां खड़े हैं हम प्रैस की आजादी में कहां खड़े हैं हम करफशन में कहां खड़े हैं ये कहने को तो ठीक है हमारा डेमोग्रैफिक जो पैटर्न है कम उम्र के लोग जादा हैं जो भारत की आबाधी में 40 साल से नीचे वालों की संख्या बहुत है अगर हमारी संख्या 40 साल से जादे लोगों की है तो वहीं हमारी जिम्मेदारी भी बड़ी बनती है कि इन नौजमानों के हाथ में नौकरी और रोजगार और सरकार ऐसी विवस्ता बनाए जिससे इनके सपने पूरे हो सके और लाल किले पे खड़े हो करके अगर किसी सरकार ने ये कहा हो कि हम किसानों की आय दोगुनी कर देंगे क्या हमारे देश के गरीबों की किसानों की आय दोगुनी हो गई क्या करोडो और नौजमानों को नौकरी मिल गई और जो संतुनन बनाना चीए सरकार को आज जिस तरीके से महंगाई है खाने पीने की चीजों से लेकर के डीजल पैट्रोल की ये हमारे देश के लिए चिंता का विशे है क्योंकि अगर इसी तरह महंगाई बढ़ती रही और लोगों के हाथ में नौकरी और रोजगार ने हुए तो हमारा देश कहां जा रहा है इस पर सोचना होगा